अभी मैंने आपको कहा कि कुछ तो भै में लोग संप्रदाए जातियों को बदल रहते हैं और कुछ लोग डर के मारे तो आप बता दो आप कौन हो अरे सेर कौन होता है जंगल का राजा होता है ना और सेर को किस से भै होता है अरे आप सेर है सेर सेर को किसी से जर नहीं होता ब ड़ते हैं तासकंद सिम्ला जैसे समझोतों से, सियार भेडिये से डर सकती सिंगों की आुलाद नहीं, बरदवन्स के इस पानी की है तुमको पहचान नहीं, आई चंबं बना करके तुम किसमत पर फूल गए, पैसट केतर और निन्यान नवे की युद्धों को साथ भूल गए तुम याद करो अब्दुरहमीद ने पैटन टेंक जला डाला, हिंदुस्तानी नैटों ने अमरीकी जट जला डाला, तुम याद करो गाजी का बेड़ा जटके में ही दुआ दिया, धाका के जनरल नियाजी को दूछ छटी का पिला दिया, तुम याद करो नब्दे हजार बंदी पाक जवानों को, तुम याद करो सिम्ला समझोता इंद्रा के एहसानों को, पाकिस्तान ये कान खोल कर सुले, कि अपकी जंग छड़ी तो सुले, ना प्रिशान नहीं होगा, कस्मिर तो होगा, लेकिन अपर हो गया खड़ा तो तरह तरह मच जाएगी, पाकिस्तान क इन हर कोने में महाप्रलय आ जाएगी, क्या होगा अंजाम तुम्हें, इसका अनुमान नहीं होगा, कस्मिर तो होगा, लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा, ये आवाक, ये एटम बंपर हिम्मत कौन दिखाएगा, इन्हें चलाने को क्या बोलेग बाब तुम्हारा आएगा, अ कावलपिंडी और कराची तक सब कुछ पुष गरत अधिका सदियों फेफ़ फैतान नहीं होगा कंप मetin लेकिन अगर आप ऐसा ही बोलते हैं तो एक दिन में सच कहती हूं कि पाकिस्तान का नाम और निशान नहीं रहेगा इसलिए मेरे देश के बंदूों मेरे देश के भाईयों खड़े हो जाएए अब खड़े होने का वक्त है अरे क्या भूल गए कि आपके छिनोड़ा पे माता जगदमा के ओपर मास्के तुगड़े प्यके गए और आप चुपचाप बैठे रहे आपको चुपने बैठना है आपको तुझे तक कर लेना है कि अरे तुम अगर मुझे अगर पत्तर से मारोगे तो तुम्हारा जवाब म मैं लोहे से दूँगा और हम लोहे हैं सिंगों की आौलाद किसी से दर्थी नहीं है इसलिए आज आपको खड़े होने का सब्सक्राइब बिस्मिल्लाहिर रुह्मान रुहिम जिस देश के कूचे कूचे में अफलास आवारा फिरता हो जो धर्ती भूख उगलती हो पे पाले जाते हों जहां सचाई के मुझरिम भी जिन्दान में डाले जाते हों जहां मजबूरों के खून से अपने पाप भी धोए जाते हों उस देश की मटी बरसों से ये दुख जिगर पे सहती है उस देश की एक कमसे लड़की देखो तो हमें क्या कहती है मैं आज अप अंदर उचने वाले अलफाज के मद्दोज़र कोई खामोश कर देता मैं अपने जेन की दीवारों पर उबरने विले तसावीर को ही मिटा देता मैं अपने परदाए समात को ही तारीक कर देता मगर मैं असर नहीं करूंगा क्योंके हलका गारांस उठी वाली कुछ दीमी धीमी बेमानी सरकोशन मेरे जहन को, मेरे सोच को, मेरे जबाँ को, मेरे अफ़कार को, मेरे नजरियात को, मेरे अससाद को, मेरे जजबात को, मेरे मुशाइदा को, मेरे तजर्बात को, मेरे तजर्बात को, मेरे तजर्बात को, है नई सवाल फक्त मेरे आशिया ने का या जब रसम चली है मेरे रकीब आख सूरज को चराख दिखाने चले हैं हवाओं के रस्ते में दिये जलाने चले हैं काख़ की नाओ को सदा बहाने चले हैं काख़ के दस्तामों से कोले उठाने चले हैं समंदर को दरिया में गिराने च पूलो से उनकी खुश्बूच चुराने चलें और कहां हिंदुस्तान को पाकिस्तान से मिलाने चलें और दिल तो करता है मातम करूं तेरी तक्रीर का फिर ख्याल आता है बच्ची है परेशा होगी और अलफास के दाओ पेच मुझे भी आते हैं काफिय और अधिव के माला पे पायल पहना दू मगर नहीं सचाई और हकीकत के एक जुबा होती है और यह वही लोग समझ सकते हैं जो प्लोश शोर रखते हैं और फहमो फिरासत के मालिक हैं और अपनी तो ये फितरत है कि हमेशा दिन को दिन और रात को रात कहा है सच को सच और जूट को जूट कहा है हम तो मुद्द सही हगोई के मुझरिम है हजूर हम पर इल्जाम बड़ी देर के बाद आया है अरे साथ सुबारा में हिंदुस्तान से एक बहन की पुकार आई थी तो मुहमद बिन कास्म हजास उठकर यहां आ गया था आज उसी हिंदुस्तान से पिर एक कम सिन ना समझ और न नहीं मानते हैं हम यह जानते हैं क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में कोई ऐसा मर्द नहीं था जो फने तक्री में हमारा मुकाबला कर सकता इसलिए कि बच्ची से इंतहा पसं लिखे लिगए तक्रीर करवा दी गई वजना एक 13 साल के लिड़की यह क्या जाने कि शिमला मतलब अपने की दोनों से पूछो जो 1909 में करनल शियर खान शही निशान हैदर के चसदे खाकी के साथ पूलों का गुलतस्ता और खत भी बेचते हैं कि यह नाम कहीं नहीं वाकई में एक शियर था जो हमारे दर्मयान गुस कर हमें मार गया अरे शियर को से कहने वाली कैसे जिसे शियर का शियर का सवासिर होता है जिसे श्चेर बोलना नहीं आता वो शियर के कच्छार में हाँ डालती है जिसे नेडव लौश का मतलब नहीं पता जो आम टैंक और पैटन्डेंगा फर्ग नहीं जानती जो ना जzeitना झजनरल नयाजी को जानती है ना हमारे किसे शह पाकिस्तान भी होगा, किराची, पिंडी, असलामवाद, लहौर और मुल्तान भी होगा, याद रखो कश्मीर भी होगा, देखना पाकिस्तान भी होगा। दुस्तान का सीना चीर कर उसमें जे पाकिस्तान निकाल दिया लगता है ये निचले दजए कल फास योई तुक्रीर समझती आ ये करने से पहले किसी बड़े समझधार से मश्वरा नहीं जिया अर अगर किसी से पूछ लेती तो कोई तोझे ये तक्राइर न करने देता क्योंकि वोँ हमारी तारीоды जानते हैं वो जानते हैं कि हमने 1000 साथ एक्टिम पर हुड मरा ने की है हमने बहरे जुर्माद न के गोरे दोड़ाए हैं हमने दर्याओं के सींभी की हैं लेकिन अब बहुत हो चुका अब बहुत हो चुका ये तेरी पहली गलती थी जो लड़की समझ के माफ की जाती है और अलफास का जवाब अलफास में दिया जा रहा है अगर आज के बाद ऐसी कोई आवास बुलंद हुई तो आवास दबा दी जाएगी वो आँख निकाल दी जाएगी वो हाथ काट दिया जाएगा हो भी सकता है खतम सारा लहाज उठ भी सकता है हाथ हाथ के साथ वैसे मुझे इस बाद दी कोई अमीद नहीं है लेकिन कोशिश करना कि पूरे हिंदुस्तान में कोई एक मर्द ढूड़ो जब फने तक्रीर में हमारा मुकाबला कर सके अरे वक्त और जगा तुम बताना कोई भी पाकिस्ताने चुनो वहाँ हाफिज उस्मान भी होगा याद रखो कश्मीर भी होगा देखना पाकिस्तान भी होगा तू किस कौ्म पूछने के लिए कह रही है जिसके अपने पाओं ही नहीं है अरे इस मुल्क से अपना वजूद नहीं समाला जाता वो हम कर क्या कबजा करेगा आज हमारे फिकर छोड़ और अपनी फिकर कर अरे वतन की फिकर कर नादा मुसीबत आने वाली है तेरी बरबादियों के मश्वरे हैं आसमानों में नह समझोगे तो मिट जाओ या हंदूस्तान वालो तुम्हारी दास्तान तक कर दो मिट दो पिसक थे प्रेशा है तो मिट रू़ियों का मून जा जाओना जाओ यालो तो मिट और अखने नहीं तो मिट चुम्हारी थांपनी आफने रूआओ कर चाहरी हैं तो मिट रखने तो मिट जाओने पिकर क्वा दोच च्च़्तान यालो ग्च्बत आने झाल झाल झाल